नमस्कार, मैं अभिषेक कुमार और आप देख रहे हैं thenewslauncher. इस वक्त की एक बड़ी खबर पश्चिम Bengal से आ रही है, जहां सत्तारूढ़ trinamool congress ने अपने सभी 42 उम्मीदवारों के नाम का ऐलान कर दिया है। पश्चिम Bengal में 42 सीटें हैं और 42 सीटों में trinamool congress ने इंडिया गठबंधन के किसी भी साथी के लिए, ना तो कांग्रेस के लिए और लेफ्ट के लिए तो खैर सवाल ही नहीं था, किसी के लिए अपने कैंडिडेट नहीं, अपनी सीटें नहीं छोड़ी है। और इन 42 सीटों में पूर्व क्रिकेटर 1983 की विश्व कप विजेता टीम के सदस्य कीर्ति आजाद को दुर्गापुर सीट से, शत्रुघ्न सिन्हा को एक बार फिर, फिल्म अभिनेता शत्रुघ्न सिन्हा को एक बार फिल्म, एक बार फिर आसनसोल से, और बरहामपुर सीट पर लोकसभा में कांग्रेस संसदीय दल के नेता अधीर रंजन चौधरी के खिलाफ विस्फोटक बल्लेबाज रहे क्रिकेटर यूसुफ पठान को टिकट दिया गया है। कांथी सीट पर भी उत्तम बारीक को टिकट दिया गया है, जहां से शुभेंदु अधिकारी के भाई सौमेंदु अधिकारी चुनाव लड़ रहे हैं। और इसके साथ साथ नॉर्थ कोलकाता की सीट पर सुदीप बंदोपाध्याय को बरकरार रखा गया है। वहीं महुआ मोइत्रा को कृष्णानगर सीट से एक बार फिर टिकट दिया गया है। लेकिन सबको इंटरेस्ट इस बात में भी है कि राज्यसभा के सभापति जगदीप धनखड़ की कथित मिमिक्री के मामले में, जिन्हें पूरे देश में एक तरह से विलन बनाने की कोशिश हुई कल्याण बनर्जी को, कल्याण बनर्जी को भी एक बार फिर से टिकट दिया गया है। क्या है पश्चिम Bengal की इन सीटों पर mamata banerjee का गणित? जंगल महल की सीटों में जहां BJP ने बड़ी सफलता अर्जित की थी, वहां क्या होगा? और उत्तर Bengal में कोलकाता के साथ साथ हम ये भी चर्चा करेंगे कि वहां क्या होगा। पश्चिम Bengal की सियासत को समझने के लिए आज हमारे साथ मौजूद है वरिष्ठ पत्रकार और बेहद लंबा कई दशकों का अनुभव रखने वाले प्रसून आचार्य जी। प्रसून आचार्य जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस मंच पर।
प्रणाम।
सबसे पहले आप हमें जी सबसे पहले आप हमारे दर्शकों को यह बताइए कि क्रिकेटर यूसुफ पठान, हम सब जब स्कूल टाइम में, कॉलेज टाइम में क्रिकेट देखते थे, उस दौर में यूसुफ पठान इंडिया के विस्फोटक बल्लेबाज हुआ करते थे, गुजरात से आते हैं और भारत के लिए कई मैच उन्होंने जीते हैं।
प्रणाम सभी दर्शकों को प्रणाम।
पश्चिम Bengal में mamata banerjee पर अल्पसंख्यकवाद का आरोप BJP लगाती रही है, माइनॉरिटी फेवरेटिज्म का आरोप। लेकिन जब यूसुफ पठान का नाम सामने आ गया, यूसुफ पठान को कम से कम आज की तारीख में भारतीय जनता पार्टी भी देशद्रोही तो नहीं कह सकती। आज की तारीख में यूसुफ पठान को चुनाव लड़ाने के पीछे क्या अधीर रंजन चौधरी को सबक सिखाने की तैयारी है, जो लगातार टीएमसी के खिलाफ बोलते हैं, या फिर BJP को कहीं ना कहीं एक मैसेज दिया गया है? मकसद क्या है?
ना, असल में हुआ क्या, यूसुफ पठान को टिकट दिया गया। एक्चुअली जो ऊपर से दिखाई दे रहा है वो अंदर का बात कुछ अलग है।
हाँ।
कांग्रेस का लोग यहाँ पर इंतजार करते रहे, सीपीएम का लोग भी इंतजार करते रहे कांग्रेस के साथ टीएमसी का गठबंधन हो जाएगा कि नहीं है। उधर कांग्रेस वाले भी इंतजार करते रहे थे।
हाँ।
कुछ दिन पहले दिल्ली से आए हुए उसका जो ऑब्जर्वर है सबका पास साथी लेके गया था जी छह से आठ सीट में कांग्रेस लड़ सकती है, लेकिन कांग्रेस यहाँ mamata banerjee भी इंतजार करते रहते हैं। एक्चुअली छह पांच सीट का बात चल रहा था, एक दार्जिलिंग, दो रायगंज, तीसरा नॉर्थ मालदा, और कांग्रेस का दो जीता हुआ सीट, एक अधीर रंजन चौधरी, एक साउथ मालदा, और करीबन एक पुरुलिया सीट दे सकता था।
हाँ। हाँ।
ये बाकी जो तीन चार सीट है वो एक्चुअली पिछले चुनाव में भाजपा जीता था। तो इस बार ये लोग सोचा था कि अगर कांग्रेस को दे दे और कांग्रेस मणिपुर का, कांग्रेस मेघालय के एक सीट दे दे और असम का एक दो सीट छोड़ दे, एडजस्ट हो जाएगा।
हाँ। हाँ।
लेकिन कांग्रेस भी अल्टीमेटली छोड़ने के लिए तैयार नहीं था। ऊपर वाला हाईकमान राहुल गांधी, एक्चुअली ये लोग नीचे से जो लोग का जो ये है, नीचे से जो कांग्रेस का जो वर्कर है वो वर्कर बेहद trinamool का टीएमसी का खिलाफ था।
हाँ। जी।
इसका कारण है खिलाफ होने के लिए पिछले जो बारह तेरह साल में है वो कांग्रेस का संगठन जो है ऑर्गेनाइजेशन को एकदम ध्वस्त कर दिया, लोगों का मकदमा में फंसाया और कांग्रेस को जीता हुआ काउंसिलर, एमएलए सबको साथ लेके चला आया।
हाँ। हाँ। जी।
तो कांग्रेस का जितना ऑर्गेनाइजेशन था mamata banerjee उसका खत्म कर दिया।
जी।
उसका एक ही मकसद था, कांग्रेस को तोड़ो और हमारा पार्टी आगे बढ़ाओ।
जी।
तो नीचे वाला ग्राउंड लेवल पे कांग्रेस का लोग काफी नाराज थे टीएमसी के साथ जाने के लिए।
हाँ। हाँ।
लेकिन ऊपर वाला जो कांग्रेस का कोच टिकट प्रत्याशी था सीट का, वो लोग चाहते थे कि कांग्रेस का गठबंधन हो जाए तो कांग्रेस का अच्छा हुआ।
हाँ। जी।
टीएमसी का अंदर भी फ्रॉम महुआ मोइत्रा टू अभिषेक बनर्जी, Bengal में जितना सीट है बारह तेरह सीट बिना मुसलमान सपोर्ट से टीएमसी जीत नहीं सकता है।
जी।
और कांग्रेस ही मुसलमान बहुल क्षेत्रों में लाखों वोट मिल जाए, एक लाख वोट उतना ज्यादा नहीं है, अगर विधानसभा क्षेत्र देखे तो पच्चीस हजार बीस हजार वोट मिल जाने से बहुत फायदा है।
हम्म।
तो trinamool का अंदर भी एक बहुत प्रेशर था ये कांग्रेस के साथ गठबंधन कर ले तो वो मुसलमान वोट हमारा मिल जाएगा।
जी। हम्म।
लेकिन बाद में एक एडजस्टमेंट शायद लगता है हो गया है। और आज mamata banerjee का हम देख रहे हैं करीब पैंतीस साल से, उसका छत्तीस साल से मेरा अनुभव है उसका साथ जुड़ा हुआ, वो कई पब्लिक मीटिंग में सीपीएम का खिलाफ एक शब्द ही नहीं बोला, ऐसा कभी रिकॉर्ड उसका है ही नहीं। और जब से trinamool पार्टी एक शब्द, not a single word she said against CPM और कांग्रेस।
आज की तारीख में प्रसून जी, Prasoon ji हमारे प्रसून जी,
एक मिनट हम खत्म कर देता है।
जी जी
इसका कारण है सीपीएम और कांग्रेस अगर मिल जाए और उसका एंटी trinamool वोट मिल जाए तो BJP का ही घाटा हो जाएगा।
हम्म। हम्म।
BJP एंटी trinamool वोट से आगे बढ़ते हैं और सीपीएम कांग्रेस
जी। मैं इसी सवाल पे आ रहा हूं प्रसून जी, मैं इसी सवाल पे आ रहा हूं। सीपीएम और कांग्रेस का गठबंधन आज की तारीख में क्या भारतीय जनता पार्टी के साथ नंबर दो की पोजीशन के लिए लड़ता हुआ दिखाई दे रहा है trinamool कांग्रेस की कैंडिडेट की लिस्ट के बाद?
नहीं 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 नहीं, नंबर दो पोजीशन में भाजपा ही है, लेकिन जैसा है एक तराजू का एक तरफ एक केजी दूसरे तरफ एक केजी है, एक तरफ एक केजी mamata banerjee, एक केजी भाजपा, और सीपीएम कांग्रेस है सौ ग्राम का बटकारा जो है ना वेट, वो जिस साइड झूलेगा उस साइड झूल जाएगा, लोगों का लगता था।
हम्म। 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 जी।
अगर उसको हटा दिया जाएगा, ममता का खिलाफ जो वैट जनरोष है, पब्लिक का जो गुस्सा है, उसको अगर भाजपा को नहीं मिलेगा, मिला और कांग्रेस सीपीएम का गठबंधन का मिल जाएगा तो फायदा mamata banerjee का हो जाएगा।
जी। हम्म। हम्म।
और mamata banerjee एक्चुअली तीन सीट पे कांग्रेस का मोटा मोटी वॉक ओवर करके रखा है।
जी।
एक कांग्रेस का जो दो जीता हुआ एमपी था, पहले मान के चलते आपको जे जीरो है एमएलए कांग्रेस का, जीरो है एमएलए सीपीएम का भी, सिर्फ दो ही एमपी था कांग्रेस का।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
तो यूसुफ पठान जो जहां खड़ा हुआ है मुर्शिदाबाद जिला में, जिला का बहरमपुर क्षेत्र में, बहरमपुर क्षेत्र का ये क्या है, अभी वहां पर 47 टू 48 परसेंट मुसलमान है और 50 टू 53 परसेंट हिंदू बहुल क्षेत्र है।
जी। हम्म। जी।
तो यूसुफ वो एकदम गांव है, देहात है और वहां पूरा बांग्ला भाषी है, वो हिंदी समाज में उसका आता ही नहीं है।
जी।
तो यूसुफ पठान को खड़ा करके mamata banerjee एक टाइप अधीर चौधरी को फायदा ही कर दिया, क्योंकि भाजपा जिसको खड़ा किया डॉक्टर को, वो डॉक्टर भी बोला कि हम अधीर चौधरी का साथ मेरा बहुत अच्छा रिलेशन है, वो बहुत बड़ा, वो खड़ा होने के बाद ही बोल दिया वो बहुत बड़ा पॉलिटिशियन है।
हम्म। हम्म।
तो अधीर चौधरी आज के बाद अधीर चौधरी फायदा में हो गया। यूसुफ पठान एक कैंडिडेट है, मुसलमान कैंडिडेट है, लेकिन जो बांग्ला बोल ही नहीं पाता है।
हम्म।
नंबर टू, जहां दूसरा सीट मालदा साउथ में खड़ा कर दिया एक रमजान करके बेटा को, अली करके, वो विदेश में पढ़ते रहता है, हमारा साथ उसका संपर्क है फेसबुक पे।
जी।
वो हमेशा कभी mamata banerjee के खिलाफ पोस्ट करते हैं, कभी टीएमसी के खिलाफ पोस्ट करता है, कभी लंदन का पोस्ट करता है, कभी अभी कुछ दिन पहले स्विट्जरलैंड और स्वीडन गया था, उधर रहते ही नहीं है।
जी। जी।
वो एक्चुअली मालदा का बेटा एकेडमिशियन है, लेकिन चला गया पढ़ने के लिए यूरोप और रहते हैं यूरोप में, तो उसका कोई जमीनी ऐसा पकड़ नहीं है जे वो
हम्म। हम एक दूसरे मुद्दे पर आते हैं, मालदा से बाहर निकलते हैं, क्योंकि उस इलाके में अभी दिखाई दे रहा है कि मालदा मुर्शिदाबाद के इलाके में BJP को कुछ खास मिलना नहीं है। सवाल यह है कि जंगल महल का इलाका पिछली बार BJP के लिए लोकसभा चुनाव में बहुत अच्छी सफलता लेकर आया था, साथ में शायद छह लोकसभा सीटें जीती थी। और कल की परसों की खबर है कि झारग्राम की सीट के सांसद एक हेम्ब्रम जी थे, वो हेम्ब्रम जी पार्टी छोड़कर चले गए।
कुनार हेम्ब्रम पार्टी छोड़ दिया।
आज की जी आज की तारीख में जब हेमंत सोरेन इंडिया ब्लॉक में है, हेमंत सोरेन ने विधानसभा चुनाव में झारखंड से जाकर बंगाल के जंगल महल इलाके में ट्राइबल बेल्ट में टीएमसी की मदद भी की थी। इस बार जंगल महल इलाके में BJP की क्या स्थिति है?
नहीं, इस बार जंगल महल क्षेत्रों में BJP का उतना फायदा मिलने का चांसेस बहुत कम है, क्योंकि वो लोग बहुत कुछ वादा किया था।
हम्म
एक सिर्फ वो आदिवासी कुनार हेम्ब्रमी दल नहीं छोड़े हैं, दूसरे आदिवासी क्रिश्चियन जो जॉन बार्ला, उसको टिकट नहीं मिला नॉर्थ बंगाल से, वो भी अभी पार्टी के खिलाफ बोल रहा है।
हम्म जी। हम्म हम्म
भला ही वो कल Modi का साथ में था, लेकिन वहां BJP का जो खड़ा हुआ है खगेन मुर्मू, पहले सीपीएम का एमपी था, एक बार एमएलए था, पहले BJP का एमपी था, उसको खिलाफ वो बोल रहा है।
हम्म जी।
अभी दोनों ग्रुप ग्रुप में झपड़ भी हुआ है। वो बोला हम BJP को कैंडिडेट के हरा के रहेगा।
हम्म
तो दोनों जो है वो भी आदिवासी है, क्रिश्चियन, ये भी आदिवासी है, मान के चलिए हिंदू साउथ Bengal में ये आदिवासी लोग एक्चुअली अभी इस चुनाव में उतना सपोर्ट नहीं कर रहा है जैसा पिछले चुनाव में किया था।
जी। हम्म जी।
और पुरुलिया में वही पुराना कैंडिडेट को उतार दिया ज्योतिर्मय महतो।
जी।
वो महतो है कुर्मी आदिवासी ठीक है, लेकिन कुर्मी महतो करके चलते हैं।
हम्म जी। हम्म
उसका मैंने कुछ दिन पहले वो क्षेत्र में गया था, वो पिछले पांच साल में दो तीन बार भी आ नहीं था, कोई संपर्क में नहीं रहता है, पब्लिक भी उसको मिलता नहीं है, उसका खिलाफ कई आक्रोश है।
हम्म
तो जंगल मोहन क्षेत्र में बांकुड़ा जिला में जीता था सीपीएम trinamool का, बीजे भाजपा को जो जीता था, उसका वाइफ उसको एक्चुअली जिताया था, तो वही वाइफ को कैंडिडेट कर दिया बांकुड़ा में डिवोर्स के बाद।
जी। जी। जी।
तो जंगल मोहन क्षेत्र
अच्छा, ये बताइए प्रसून जी, कलकत्ता, ग्रेटर कलकत्ता की बात होती है, ग्रेटर कलकत्ता में शायद आठ या नौ लोकसभा सीटें आती है उस पूरे इलाके में, कलकत्ता महानगर और सबअर्बन एरिया मिला के आठ है, नौ है, ऐसे ही कुछ है शायद, आपको बेहतर पता होगा।
ना एक्चुअली
वहां पर trinamool, वहां पर trinamool और BJP या फिर सीपीएम कांग्रेस अलायंस, किसका पलड़ा इस लोकसभा चुनाव में भारी रहने की संभावना है?
ना हो गया क्या जे अब हम एक एक करके आते हैं। साउथ कैलकाटा जो लोग है, साउथ कैलकाटा में बंगाली स्पीकिंग, मारवाड़ी और कुछ साउथ इंडियन लोग है। वो सीट पिछले बार भी trinamool जीता था, इस बार भी trinamool और ये दोनों बैलेंस पर चल रहा है, फिफ्टी फिफ्टी, trinamool का चांसेस ज्यादा है।
हम्म हम्म
नॉर्थ कैलकाटा में जहां हिंदी, हाँ सुदीप बंदोपाध्याय, लेकिन उस नॉर्थ कैलकाटा में हिंदी भाषी बहुत सारे हैं।
जी। सुदीप बंदोपाध्याय। हम्म
वो बिहार का लोग है, यूपी का लोग है और मारवाड़ी कुछ है। वो हिंदी भाषी वोट इस बार ज्यादा से ज्यादा जा रहा है भाजपा का पक्ष में, लेकिन सिर्फ सुदीप बनर्जी का पॉकेट वोट कुछ है करीबन साठ सत्तर हजार, वो भी नॉन बंगाली स्पीकिंग में।
जी। हम्म हम्म हम्म
अगर सुदीप बंदोपाध्याय को चेंज करके दूसरे किसी को देता था, वो वोट उसका मिलता नहीं था।
जी। हम्म हम्म
सुदीप बंदोपाध्याय जो हो गया कैंडिडेट, तो उसका फायदा सुदीप पार्टी को भी मिलेगा, सुदीप को भी मिलेगा। तो ये सीट पे भी सुदीप बंदोपाध्याय का एज है। और हम जिस क्षेत्र में रहते हैं दमदम लोकसभा क्षेत्र में, वहां सौगत राय को ही टिकट दिया है।
जी। जी।
वहां भी हिंदी भाषी बहुत सारे है, हिंदी भाषी को वोट पिछले बार का तुलना इस बार ज्यादा मिलने का संभावना है भाजपा को।
हम्म।
लेकिन सौगत राय अपना जनसंपर्क इतना है, हर मोहल्ले में, हर क्लब में, हर इसमें वो जाते रहता है इस उम्र में भी, और उसका भी फायदा टीएमसी को ही मिलेगा।
हम्म। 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 जी।
बैरकपुर में जहां दिनेश त्रिवेदी एक काल एक जमाना में हुआ था एमपी, बाद में अर्जुन सिंह हुआ था, कोई भी बंगाली स्पीकिंग है नहीं बैरकपुर इंडस्ट्रियल बेल्ट।
अर्जुन सिंह। हम्म। जी।
इस बार अर्जुन भाजपा का एमपी था, लेकिन टीएमसी में बीच में ज्वाइन कर लिया, तो अर्जुन सिंह टिकट के लिए दौड़ दौड़ना शुरू कर दिया, लेकिन इस बार टीएमसी भी उसको टिकट नहीं दिया।
हम्म। हम्म।
वहां पार्थो भौमिक करके सीपीएम टीएमसी का एक मंत्री को टिकट दिया है।
जी। हम्म।
He is a very decent person, वो ड्रामा का साथ जुड़ा हुआ रहते हैं और बंगाली स्पीकिंग लोग उसको सपोर्ट करेगा।
हम्म। हम्म।
और अर्जुन को नहीं हटाया, उसका इंटरनल फाइट चल रहा था टीएमसी का अंदर, तो वो सीट भी 50-50 मार्जिन पे अदर दूसरे कोई कैंडिडेट होता था, अर्जुन सिंह होता था टीएमसी से, वो हार जाता था।
जी। हम्म।
आज ही हम डिक्लेयर करते थे वो सीट हार गया, तो उसमें भी भाजपा का उतना फायदा नहीं है। और बारासात सीट वो भी कलकत्ता का सटा हुआ है, उसमें भी वो पुराना कैंडिडेट को ही रखा है, काकोली घोष दस्तीदार का, जो फायदा उसका ही मिलेगा।
जी। जी। हम्म।
और एक चीज आपको बताते हैं, महुआ मोइत्रा का स्थिति यही है ना, महुआ मोइत्रा का स्थिति यही है, उसका सीट भी 50-50 है।
महुआ मोइत्रा की क्या स्थिति है? दिल्ली में लोगों में बहुत इंटरेस्ट है कृष्णा नगर की सीट पर।
अगर मुसलमान लोगों का वोट उसका पक्ष में मिल जाए और एंटी टीएमसी का कुछ वोट सीपीएम और कांग्रेस का गठबंधन को मिल जाए, तो फिर वही सीट कृष्णनगर जीत जाएगा महुआ मोइत्रा।
हम्म। हम्म।
लेकिन अगर
एक बात बताइए, एक बात इसमें सामने आ रही है, महुआ मोइत्रा का जिक्र हमने किया, जिस तरह से उनको दिल्ली में क्या हुआ एथिक्स कमेटी के सामने, एक तरह से वहां कहा जाए तो लोकतंत्र तो कहीं दिखा नहीं एथिक्स कमेटी में, पूरे देश को पता है। Bengal में महिलाओं की स्थिति, महिला सशक्तिकरण, वीमेन वीमेन एम्पावरमेंट की स्थिति देश के उत्तर भारतीय राज्यों की तुलना में ज्यादा बेहतर है, फ्रीडम ज्यादा रही है, आजादी के आंदोलन के समय से सबने देखा है। लेकिन पवन सिंह ने, भोजपुरी सिंगर पवन सिंह ने जिस प्रकार से अपने फिल्मों में, अपने गानों में बंगाली महिलाओं का बेहद ऑब्जेक्शनेबल तरीके से चित्रण किया और BJP को कैंडिडेचर विड्रॉ करना पड़ा, और उस पूरे खेल के बाद Bengal के महिला वर्ग में पवन सिंह के मुद्दे और BJP को लेकर क्या धारणा बनती हुई दिख रही है?
ना पवन सिंह को जहां विड्रॉ किया, एक्चुअली आसनसोल में खड़ा किया, जहां शत्रुघ्न सिन्हा लड़ रहा है, उसको एकदम बगले वाला 20 सीट में लड़ रहा है आपका कीर्ति आजाद, वो बर्धमान इंडस्ट्रियल बेल्ट है।
हम्म। जी।
एक्चुअली वहां हिंदी भाषी बहुत है, मोर देन 50% कुछ इलाका में।
हम्म।
तो उसका अंदर में जो महिला का विरोध में पवन सिंह का जो खिलाफ है, हिंदी भाषी भोजपुरी भाषी वो समझते हैं, लेकिन बंगाली लोगों का ऊपर उसका उतना असर नहीं हुआ है।
जी। हम्म। जी। हम्म।
बर-, परंतु संदेश खाली जो वीमेन एट्रोसिटी ऑन वीमेन जो हुआ था, पब्लिक आउटरेज हुआ था, बंगाली महिला का ऊपर उसका असर बहुत पड़े थे, ये बात भी सही है।
जी। हम्म। हम्म।
जो टीएमसी का कुछ वोट इसके लिए चल जाएगा।
हम्म। हम्म।
और तुरंत इस बार जो नुसरत फिल्म स्टार है, जो वहां से लड़े थे बसीरहाट में, उसको टिकट कटवा दिया।
हम्म। जी।
और पहले जो वहां का एमपी था 2009 में हाजी नूरुल, उसी को फिर mamata banerjee इस बार बसीरहाट में टिकट दिया है।
जी। हम्म।
तो उसका खिलाफ, नुसरत का खिलाफ एक महिला होते हुए भी संदेश खाली का वो कोई उसका खिलाफ नहीं बोल पाए।
हम्म।
इसका जो असर है बसीरहाट में उतना दिखाई नहीं देगा, हमको तो ये मान के चल रहा है।
जी।
लेकिन थोड़ा बहुत संदेश खाली का तो प्रभाव पूरा हिंदू समाज, हिंदू महिला और BJP ऊपर है, और भाजपा इसको जो है बढ़ावा दे रहा है। देखिए, शाहजहां तो एक मुसलमान चेहरा है, लेकिन बाकी जो लोग उसका साथ किया है वो सब हिंदू लोग हैं, हिंदू कम्युनिटी है।
हम्म। हम्म। जी।
शाहजहां एक मुसलमान है, उसी का नाम बार बार आ रहा है।
जी।
बाकी जो लोग है they all are Hindu, उसको नाम भाजपा नहीं ले रहा है, वो लोग भी जेल पे है।
हम्म। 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 जी।
लेकिन आ, वो सीट अभी ऐसा करके बोल रहा था, भाजपा अभी हिंदू मुसलमान डिवीजन का कोशिश कर रहा है, लेकिन मुस्लिम जनसंख्या उधर बसीरहाट में ज्यादा है, तो उतना फायदा आज का दिन में उतना मिलने वाला मेरे को नहीं लगता है
हम्म। अच्छा, मतुआ समाज और दलित समाज के बारे में भारतीय जनता पार्टी प्रोक्लेम करती है कि वो उसका BJP ने अपना गढ़ बना चुका है। और mamata banerjee ने, आपको याद होगा, दलित प्राइम मिनिस्टर का नारा दिल्ली में इंडिया गठबंधन की बैठक में उछाला था। मल्लिकार्जुन खड़गे का नाम कि इन्हें प्रधानमंत्री कैंडिडेट भी होना चाहिए, वही इंडिया गठबंधन के अध्यक्ष भी हैं। आज की तारीख में बंगाल के मतुआ समाज के लोग या दलित समाज के लोगों का रुझान क्या टीएमसी की तरफ है? हालांकि ट्रेडिशनली तो लोग ज्योति बासु के जमाने से सीपीएम के थे, लेकिन आज की तारीख में वो टीएमसी की तरफ है या BJP की तरफ है?
ना। एक्चुअली देखिए, भाजपा इतना कुछ बोला, सीए, एनआरसी वगैरह वगैरह, मतुआ लोग बहुत सारे उसके लिए उम्मीद करते थे कुछ हो जाएगा, लेकिन टीएमसी थोड़ा दो दिन पहले एक चाल खेला।
हम्म।
मतुआ समाज का जो बेटा है मुकुटमणि अधिकारी डॉक्टर, वो BJP के एमएलए था, उसको BJP छोड़कर टीएमसी ज्वाइन किया जस्ट तीन दिन पहले।
हम्म। हम्म। हम्म।
टीएमसी का मीटिंग में आ गया, ऑफिशियली ज्वाइन किया नहीं किया, जैसे इधर चलता है एमएलए ज्वाइन करता है लेकिन पद नहीं छोड़ते।
जी। जी।
लेकिन आज उसको खड़ा कर दिया, वो वो मुकुटमणि अधिकारी को रानाघाट में खड़ा कर दिया, जहां मतुआ प्रभाव बहुत है। और वो मुकुटमणि अधिकारी एक्चुअली वो मतुआ समाज का युवा जो है वो डॉक्टर भी है, उसका बहुत प्रभाव भी है।
जी। हम्म।
तो जो मतुआ का जो प्रभाव था उसको काट करके उसको रानाघाट में खड़ा कर दिया, तो उसका प्रभाव तो उतना नहीं नहीं रहेगा।
जी।
मतुआ समाज में भाजपा का जितना बोल रहा है, अमित शाह बार बार जा रहा है, मुकुटमणि अधिकारी को टीएमसी के ज्वाइन करने का बाद 50-50 सिचुएशन हो गया है।
जी। जी। हम्म। मतलब मुकुटमणि अधिकारी के आने के बाद पांच छह लोकसभा सीटों पर जो मथुआ प्रभाव वाले माने जाते हैं, जहां उनका इंपैक्ट है ठीक ठाक, डिसाइडिंग फैक्टर लोग मानते हैं, उन पांच छह लोकसभा सीटों पर क्या टीएमसी को एज मिलने के चांसेस है क्या?
परसों ही ज्वाइन किया। मुकुटमणि का आने के बाद तो कुछ एज मिलेगा। और एक चीज वो किया है, जो विश्वजीत दास है जहां मतुआ का ये है बनगा, इसमें वह विश्वजीत दास वो टीएमसी से भी एमएलए था, कांग्रेस से भी अलग से एमएलए था, उसका अपना पकड़ है, एमएलए है बहुत दिन का, उसको खड़ा कर दिया बनगा में।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
मतुआ लोग का वो, उसका मतुआ बहुत हमेशा मिलते रहते थे। तो मतुआ का हाँ
गोरखालैंड की क्या स्थिति है? जो गोरखा इलाका जो है अलग गोरखालैंड स्टेट मांगते हैं और BJP ने वहीं से एंट्री की है।
देखिए, गोरखालैंड स्टेट का उसमें आपका दार्जिलिंग में गोपाल लामा करके एक को खड़ा कर दिया।
जी।
एक्चुअली लगता है कांग्रेस के साथ अंडर टेबल इसका भी डील हो गया। गोरखालैंड में जो लोग अभी दार्जिलिंग म्यूनिसिपल एरिया में अनित थापा वगैरह, वो लोग एक्चुअली इस बार कांग्रेस को सपोर्ट करने जा रहा है, कांग्रेस के की फायदा हो गया था।
हम्म। हम्म। जी।
और जहां जैसा कैंडिडेट ममता खड़ा किया, ये लड़ाई कांग्रेस और भाजपा का साथ होगा, इसमें टीएमसी का उतना भूमिका नहीं रहेगा।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
तो पर्दे का पीछे का यही खेल है, जे जो जो जीत, जीता हुआ दो एमपी सीट वहां में वीक कैंडिडेट दे दिया mamata banerjee.
हम्म।
एक यूसुफ पठान जो गांव में जाके हिंदी में बोलेगा तो उसका हिंदी गांव वाले महिला का कुछ मालूम नहीं आएगा।
हम्म। जी।
और दूसरा है मालदा दक्षिण, जहां गनीखान चौधरी का भाई लड़ता है डालू बाबू, वहां भी जिसको खड़ा किया।
हम्म। हम्म। बरकत दा के परिवार की क्या स्थिति है मालदा सीट पर?
हाँ?
बरकत दा यानी गनी खान चौधरी के परिवार की क्या स्थिति है?
बरकत दा का ना ना डालू बाबू का बेटा ना, डालू बाबू का तो उम्र हो गया, उसका बेटा ईशा खान शायद इस बार वो चुनाव पे उतरेगा।
हम्म। हम्म।
वहां कांग्रेस का तो अभी लिस्ट नहीं निकले हुए हैं, शायद ईशा खान कैंडिडेट होगा।
जी।
और उसका परिवार का है, और उसका खिलाफ जिसको खड़ा किया आ, तो हम वही आपको पहले बोल रहा था, साजो शाहनवाज अली रहमान, वो पढ़ा हुआ पढ़ा शुदा विदेश में रहते हैं, वो अभी आएगा चुनाव लड़ेगा और उसका टीएमसी का खिलाफ कई बोलते थे, तो वो भी वीक कैंडिडेट है।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
और दार्जिलिंग जो है उधर भी वीक कैंडिडेट दे दिया, तो कांग्रेस को थोड़ा हल्का दे दिया mamata banerjee.
जी। अच्छा, एक बात बताइए जी, एक बात बताइए प्रसून आचार्य जी, कल्याण बनर्जी को लेकर दिल्ली में और नॉन बंगाली स्टेट्स में काफी इंटरेस्ट है, खासकर वो कथित मिमिक्री वाला जो मामला हुआ, कल्याण बनर्जी की अपनी सीट पर क्या स्थिति है? BJP क्या उनको टक्कर दे पाएगी इस बार?
देखिए, कल्याण बनर्जी जिस सीट पे जीतते हैं वहां भी बहुत सारे हिंदी भाषी जो है वहां पर है।
हम्म,
कल्याण बनर्जी का जो सीट है श्रीरामपुर, वहां भी हिंदी भाषी करीबन थर्टी टू फोर्टी परसेंट है।
हम्म, हम्म,
तो जूट मिल एरिया है, बहुत सारे जूट मिल वर्कर है, बहुत सारे गरीब मुसलमान भी है, बहुत सारे बिहार का, यूपी का, ईस्टर्न यूपी का बहुत सारे लोग हैं।
हम्म, जी।
अभी मान के चल रहा है BJP, जे जो हिंदी भाषी है, ये राम मंदिर का बाद वही वोट मेरे को मिलेगा।
हम्म,
और कल्याण पुराना खिलाड़ी है, वो हर जगह जाते हैं, उसका चेहरा है, लोगों का संपर्क में रहता है।
हम्म,
ये सीट लेकिन BJP का पास 50-50 चांसेस में आ गया है आज का दिन में।
जी।
इतना आसान नहीं बोल सकता है कि कल्याण बनर्जी जीत जाए।
एक चर्चा जी, एक चर्चा होती है, इसको मैं उससे जोड़ करके आपसे सवाल पूछता हूं। एक तो बांग्ला भद्रलोक का रुझान जो कभी लेफ्ट लिबरल मिजाज का माना जाता था, आज वो टीएमसी की तरफ है या BJP की तरफ? और इससे जुड़ा हुआ सवाल यह है कि सौरव गांगुली दादा, दादा के पॉलिटिकल इंक्लिनेशन को लेकर तरह-तरह की गॉसिप चलती है। अभी हाल ही में दादा ने mamata banerjee से मुलाकात की थी, तो क्या दादा बांग्ला भद्रलोक को आज की तारीख में उस तरह से प्रभावित करने की स्थिति में है जैसे वो अपने क्रिकेटिंग ईयर में हुआ करते थे? और आज की तारीख में भद्रलोक और दादा का रुझान क्या है?
देखिए, सौरव गांगुली के कहने से उसका माने परिवार छोड़ के कोई वोट देने वाला है ही नहीं।
हम्म,
वो इतना अपॉर्चुनिस्ट है, वो लेफ्ट फ्रंट के जमाना में भी जमीन लिया था क्रिकेट एकेडमी बनाने के लिए, फिर उसको बोला स्कूल करेगा जो जहां दस हजार पंद्रह हजार सैलरी माने महीने दे के हर महीने में स्टूडेंट भर्ती कराएगा, उसका खिलाफ पीआईएल हुआ, उसका जमीन वापस करना पड़ा।
हम्म, हम्म, हम्म,
फिर mamata banerjee के पास से जमीन लिया है, फिर mamata banerjee को कुछ जमीन वापस करना है, फिर बोल रहा है वो सैम स्टील का साथ उसका जुड़ा हुआ उसका कुछ जमीन है लेगा।
जी,
ममता, सौरव गांगुली इतना अपॉर्चुनिस्ट साबित हुआ है Bengal में, भला ही उसके साथ फोटो सेल्फी खींचने के लिए लोगों का भीड़ जुटा हुआ है, उसको साथ ना उसका मोहल्ला का वोट है, उसका परिवार, उसका भाभी का भी वोट नहीं है।
जी, हम्म, हम्म,
और Bengal का क्रिकेट का आज जो स्थिति है वो रणजी ट्रॉफी में एकदम नीचे स्तर पे त्रिपुरा का पास भी हार जाता है।
हम्म, जी,
तो Bengal का क्रिकेट एकदम ध्वस्त जैसा महसूस होता है।
जी,
सौरव गांगुली वो भी करके दिखाया, उसका सिर्फ अपना धंधा, पैसा का धंधा, उसका बिजनेस छोड़ के उसका कोई धंधा है ही नहीं।
जी, हम्म,
बंगाली लोगों का पास ये तो पूरा मालूम हो गया।
जी,
और सौरव गांगुली का कोई वोट नहीं है।
हम्म,
वोट था यही अभिजीत गांगुली जो जस्टिस अभी नौकरी छोड़ के चला गया भाजपा उसका पास, वो बंगाली भद्रलोक थे, लेकिन वो जब मुंह खोला चैनल में तब पता चल गया ये इतना अनएडुकेटेड और अशिक्षित माफिक बात करने लगा, अनाप शनाप बक रहा है दो दिन से, लोग हंसने लगा है और कई लोग फेसबुक के सोशल मीडिया में उसका इतना ट्रोल हो रहा है, हम भी खुद लिख चुका है।
जी, जी। हम्म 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 हम्म।
अब सोच नहीं सकिएगा जी एबीपी में वो इंटरव्यू देने के टाइम में कहा,
नहीं प्रसून जी, प्रसून जी बिना अशिक्षित बने या अशिक्षित बनने का ढोंग किए राइट विंगर्स टोली में कहां किसी को जगह मिल पाती है?
वही तो दिक्कत है। वो ढंग से बोला है अस्सी हजार करोड़ रुपया नहीं 1946 का आईएनए में हड़प लिया जवाहरलाल नेहरू, और उसी को पैसा मिला इंदिरा गांधी राजीव गांधी को, कहां कहां से वो लेके आते हैं। कल वो मुलाकात किया नरेंद्र मोदी से, हाथ मिलाया, इसके बाद मंच से उतरते हुए बोला तुरंत 356 लागू होना चाहिए Bengal में।
<laughs>
उसका हर बयान पे BJP का लोग भी, BJP का लोग भी हंस रहा है।
ओवरऑल लास्ट क्वेश्चन हमारा जी, लास्ट क्वेश्चन हमारा इस पूरे सेशन का कि बंगला बांग्ला भद्रलोक का रुझान किधर जा रहा है?
हाँ देखिए, बांग्ला मिडिल क्लास बंगाल
ईश्वर चंद्र विद्यासागर की मूर्ति अमित शाह के रोड शो में गिराई गई और Bengal में चुनाव का मंजर आधे चुनाव के बाद बदल गया था पिछली बार, जो BJP अपर एज में लोकसभा में जा रही थी। आज की तारीख में क्या स्थिति है भद्रलोक का?
ना, बंगाली भद्रलोक का दो समाज को आप दो हिस्सा में बांट दीजिए। एक तो बंगाली भद्रलोक, वो लोग गरीब लोगों का बात सोचता नहीं है, जो IT industry में है, मैनेजमेंट में है, वगैरह वगैरह में है, वो अपना एक मन बना लिया mamata banerjee बहुत करप्टेड है, नरेंद्र मोदी का चेहरा उसका पास बहुत अच्छा है, तो इसी का कुछ वोट जाएगा।
हम्म hmm हम्म हम्म हम्म
लेकिन ये लोग बहुत माइनॉरिटी है, आपको पूरा स्टैटिस्टिक जो है ये बहुत माइनॉरिटी है, कुछ जाएगा भाजपा का पास में और कुछ बंगाली भद्रलोक।
जी। हम्म हम्म
आज ही मैं मोहल्ला का क्लब में बैठ के जब से mamata banerjee का लिस्ट चर्चा हुआ, मैं करीबन 10-15 बंगाली भद्रलोक का साथ चर्चा कर रहे थे, वो लोग दिन भर mamata banerjee का करप्शन का खिलाफ बोलने लगे, लेकिन आज बोला ना दीदी ठीक है, वो मारवाड़ी गुजराती लोग आते हुए भाजपा का यहाँ राज करेगा, हमको हम लोग चलने नहीं देगा, ममता को ही जिताना है।
हम्म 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 जी
लेकिन हमेशा चर्चा में ममता का करप्शन के खिलाफ बोलते रहता है, तो उसका वोट डिवीजन हो जाएगा।
जी
और mamata banerjee एक्चुअली जिसका वोट से जीतता है गरीब लोग, गरीब तबके का जो हजार रुपया दिया, आंगनवाड़ी को बड़ा पैसा बढ़ा दिया, वगैरह वगैरह कर दिया, गरीब का ऊपर mamata banerjee का अभी भी पकड़ है।
हम्म जी
और मुसलमान का ऊपर 30% से ऊपर ज्यादा मुसलमान है Bengal में, और 12 से 14 सीट पूरा मुसलमान का ऊपर डिपेंडेंट है mamata banerjee.
हम्म हम्म हम्म
और BJP इसी को तोड़ने के लिए कोशिश कर।
कितनी सीटें आप BJP को दे रहे हैं Bengal में इस बार लोकसभा की?
देखिए, पर, परसों की एक दिन, अभी पिछले 8 दिन में 4 बार नरेंद्र मोदी Bengal में आ चुके हैं और अमित शाह आके ओपन में बोला है जो हमारा 26 टारगेट है सीट, पिछले टाइम 18 सीट मिला थे, हम लोग तो आश्चर्य हो गया, वो नहीं बोल पाया 30 सीट टारगेट है।
हम्म हम्म। हम्म।
एक्चुअली आज का जो स्थिति है उसका सीट 18 से 18 से घाटे पे चल रहा है, माने कितना घाटे, 10 से
नहीं, आज के टीएमसी की कैंडिडेट लिस्ट देखने के बाद क्या लग रहा है?
TMC candidate list upper hand पे है।
अपर हैंड पे।
यस, माने पहले ऐसा अपर हैंड।
चलिए, आपने mamata banerjee
और अब सबसे बड़ा बात एक ही बात मैंने कहना चाहता है, mamata banerjee आज रैली में, ब्रिगेड रैली में जो भाषण दिया है, इतना शालीन भाषण, इतना स्टैटिस्टिकल भाषण, और बिना कुछ देखते हुए, कोई जैसा मोदी जी कहते हैं टेलीप्रॉम्प्टर तो उसका बात है ही नहीं, उसका पूरा डाटा उसका मन में था पूरा की पूरा, एवं सही बताया, वो अनाप शनाप नहीं बोका बोला।
हम्म। जी। हम्म। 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 हम्म।
और एक शब्द भी कांग्रेस का खिलाफ, सीपीएम का खिलाफ नहीं बोले, और जज लोगों का हाथ जोड़ के कहा ये देखिए आप जजमेंट दीजिए केस का ऊपर मेरिट करते हुए, या आप दूसरा बार चला जाइएगा BJP में और इसीलिए जजमेंट दीजिएगा, ऐसा मत कीजिए।
हम्म।
तो आज का स्थिति के बाद mamata banerjee अपर हैंड पे है।
बहुत जी। जी बिल्कुल आपने सही कहा प्रसून दा। और Bengal की परिस्थितियों पर प्रसून आचार्य जी हमारे साथ आगे भी जुड़ते रहेंगे। आज इन्होंने जो बताया उससे साफ जाहिर होता है कि भारतीय जनता पार्टी पश्चिम Bengal में अपनी सीटों को बहुत हद तक बचा पाने की स्थिति में नहीं है। mamata banerjee ने जो टिकटों के माध्यम से दांव खेला है, चाहे वो मतुआ समाज हो, दलित समाज हो, आदिवासी बेल्ट हो, हिंदी भाषी भारत हो, कीर्ति आजाद जैसे क्रिकेटर से लेकर शत्रुघ्न सिन्हा तक और यूसुफ पठान जैसे क्रिकेटर से लेकर trinamool congress के कैडर और मतुआ समाज से आने वाले एक उभरते हुए पॉलिटिकल स्टार को BJP से लाकर जिस प्रकार से मास्टर स्ट्रोक खेलने की कोशिश mamata banerjee ने की है, आगामी लोकसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी के लिए कहीं 2014 की तरह सिमटने के हालात न बन जाए, ये भी संभावना है। जज पार्टी छोड़कर आ सकते हैं, जा सकते हैं, लेकिन जज जो भाषा बोल रहे हैं, इस देश का सबसे जागरूक समाज, वो बांग्ला समाज जिसने लॉर्ड कर्जन के जमाने में भी ब्रिटिश साम्राज्य को, ब्रिटिश हुकूमत को पानी पिला दिया था, बंग भंग तक करना पड़ा ब्रिटिश समाज को, ब्रिटिश सरकार को। आज की तारीख में भारतीय जनता पार्टी ने भी, याद कीजिए कुछ दिनों पहले पश्चिम Bengal से अलग कुछ इलाकों को मिलाकर केंद्र शासित प्रदेश बनाने का सिगुफा जमीनी स्तर के कार्यकर्ताओं ने जरूर छेड़ा था। बंग भंग और बांग्ला एकता, बांग्ला कल्चर, मतुआ समाज का कल्चर, आदिवासी समाज का कल्चर और बांग्ला भद्रलोक का सेकुलर कैरेक्टर, इन सबको लेकर के कैंडिडेट लिस्ट यदि टीएमसी के 42 कैंडिडेट की देखें तो वहां बांग्ला अस्मिता की झलक मिलती है। mamata banerjee की आज की स्पीच में भी मिलती है। रामनवमी की छुट्टी भी घोषित की गई है और भारतीय जनता पार्टी के उन तमाम दावों पर कम से कम आज की तारीख में अपनी तरफ से mamata banerjee ने बर्फ डालने का काम जरूर किया है। देखते हैं चुनाव में क्या होता है और चुनाव में जो कुछ भी होगा वो हम सबके सामने होगा और चुनावी परिस्थितियों पर विश्लेषण के लिए प्रसूनाचार्य जी हमारे साथ जुड़ते रहेंगे। आज की चर्चा में इतना ही।
नमस्कार।
प्रसूनाचार्य जी हमारे साथ जुड़े, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।